तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं बीफ चटकारा बोटी यह बहुत ही मज़े की बनती है बहुत ही जूसी बनती है तो चली देखते हैं यह कैसे बनती है और इसमें क्या क्या चीज पढ़ती है तो इसके लिए मैंने सबसे पहले गोश्ट ले लिया है जो की छो तनिया पाउडर के बाद हम इसमें एड़ करेंगे लाल मिर्च पाउडर नमक आप अपने टेस्ट के अपोड़िंग डाल सकते हैं यह सारी चीज दालने के बाद हम इसमें डालेंगे पानी पानी से जो है हमारा जो गोश्ट है वह अच्छे से गल जाएगा पानी आप तो इसमें थोड़ा सा और सिर्का इसको सिर्का बोलते हैं आप चाहिए तो वाइट विनिगर भी ले सकते हैं इसमें डालेंगे ग्रीन चिली का सॉस अब यह सारी चीज़ा आ गई है इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद अब हम इसको करीब आदे घंटे तक गयास पर रखके इसको जो है वह गला लेंगे तो अब जो है ना करीब आदे घंटे के बाद जो है यह हम इसको बहार निकाल लेंगे तो यह कुछ इस तरह का टेक्शर आजएगा अब फानी पचा तो सब्सक्राइब डालेंगे पुटिवी धनिया बहुत से तोड़ा सा जाएगा इसे एक बहुत ही अच्छा कलर आता है और पिल्खुल रैस्टेस आ जाता है अब हम इसमें एड करेंगे थोड़ा सा कॉनफ रप सार ऐकसे दो चमछ तो आ जाएगी अब इसमें डालेंगे फिन मेथी कसूरी मेती को जो है आपको बहुत जादा नालन इसको हम चम्मत से मिक्स कर लेंगे इस तरह से अच्छे से मिक्स करने के बाद अब जो है ये बिल्कुल रेड़ी है अब आप इसको पांस से दस मुट कर एसे रख दीजिए अब हम फ्राइपेन में तेल को गरम कर लेंगे तेल जब अच्छे से गरम हो जाए तो आप इन से अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसको बस हम बहान निकाल लेंगे और जो है इसके उपर आप चाहे तो चाट बंसरार बें डाल सकते हैं या पर नीमी भी डाल सकते हैं वैसे अपने आप में बहुत चटकारा बोटी बिल्कुल बनके रेडी है बहुत ही जूसी होती है को वीडियो पतंद आई हो तो वीडियो को लाइक करीगा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा